नमस्कार दोस्तों, एक बार आप सभी का फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी के अपने YouTube channel dear Guruji पर। तो साथियों, आज पाँच जुलाई है और कल आप सभी का एग्ज़ाम है। तो स्पेशली यूपी वाले और बिहार वाले दो स्टेट का एग्ज़ाम है। तो दोनों में कुछ चीज़ें कॉमन है, कुछ चीज़ें कॉमन बिल्कुल भी नहीं है। तो उन सब के बारे में हम लोग यहाँ पर आज बात करेंगे। और काफ़ी लोग के सवाल थे, वैसे मैंने वीडियो बनाया है क्या लेके जाना है क्या लेके नहीं जाना है। तो एक बार मैं फिर से रिवाइज़ कर देता हूँ हर चीज़, ठीक है। कुछ चेक पॉइंट्स यहाँ पर मैं बना रहा हूँ, उन चेक पॉइंट्स को याद रखिएगा। एडमिट कार्ड अपना जो है <laughs> मत भूलिएगा, मुझे पता है कोई नहीं भूलेगा, बट हाँ एडमिट कार्ड जो है आप लोग जो है मत भूलेंगे, क्योंकि एडमिट कार्ड में क्या है भाई, सबसे इंपॉर्टेंट वही है। एडमिट कार्ड में देखो लिखा क्या है, मैं आपको ये बताता हूँ। एडमिट कार्ड में साफ साफ जो लिखा गया था, लिखा ये गया है कि भैया आपका जो है टोटल उसमें आपका एक एडमिट कार्ड ओरिजिनल, उसके अलावा दो उसकी फ़ोटोकॉपी, दो उसकी फ़ोटोकॉपी लेके जाना है। एक डाउट यहाँ पर यह है कि सर एक ले जाएं दो ले जाएं, तो भाई उसमें लिखा है तो दो ले जाओ। कहीं कहीं आपका किसी किसी सेंटर पे एक के मांगते हैं, किसी किसी सेंटर पे नहीं मतलब मांगते हैं दो, तो प्लीज़ यार अपने पास रखो, ठीक है। दो रुपये तीन रुपये की फ़ोटो कॉपी होगी, इसमें इतना क्या सोचना कि सर मतलब इतने लोग मेरे पास मैसेज करिए सर एक ले जाना एक दो ले जाना, कन्फ्यूजन दूर करिए। फ़ोटो कॉपी तो करवाना है सर जी आपको, एक फ़ोटो कॉपी करवाने में दो फोटो कॉपी करवाने क्या जाता है, मान लो निकाल लोगे, रखे रहोगे अपने पास, क्या ही दिक्कत है भाई आपका, वो फेंक तो नहीं है, मतलब आपका बेकार तो जाएगा नहीं, कागज़ ही तो है ना भाई आपका। तो एडमिट कार्ड आपका दो फोटो कॉपी लगेगा, तो उसको जो है अपने पास रखिएगा, दो फोटो कॉपी। फ़ोटो की अगर हम बात करते हैं, कुछ लोग ऐसे चिपकवा कर ले जाना है कि बिना चिपका ले जाना है, तो आप नॉर्मल लेकर के जाओ, वहाँ पर में भी शायद चिपकाया जाता है। तो अभी ऐसा कुछ लिखा नहीं कि चिपका के ले जाना है कि कैसे ले जाना है, नॉर्मल अपनी फ़ोटो जो है लेकर के जाइएगा। और प्लीज़ कलर्ड फ़ोटो वहाँ पर ऐसा कुछ लिखा नहीं है कलर्ड या ब्लैक एंड वाइट, तो मत कोशिश करिएगा भाई कलर्ड फ़ोटो लेकर जाएँ, ब्लैक एंड वाइट कौन लेकर जाता है आज के समय में। तो <laughs> मैंने एक देखा था चैनल पे, तो कह रहा था ब्लैक एंड वाइट लेकर चले जाओ, नहीं भाई कलर्ड लेके जाना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। और जो फोटो उसमें लगी थी उसमें लिखा है वही फ़ोटो चलेगी, तो आप वही फ़ोटो लेकर के जाना। अब अगर नहीं हो पाएगा तो आपका फ़ोटो से फ़ोटो बनता है, निकलवा लीजिएगा, ठीक है। तो ये तो आपको एडमिट कार्ड से रिलेटेड हो गया। इसके अलावा आपको क्या रखना है, अपना एक आईडी प्रूफ रखना है। आईडी प्रूफ अपने पास रखिएगा। आपका आधार कार्ड चल सकता है, आपका डीएल चल सकता है, डीएल हो सकता है उसमें से कोई एक, या आपका पासपोर्ट हो, पासपोर्ट वैसे मे भी बहुत कम लोग का बना होगा, या जो है आपका जो है क्या होना चाहिए, पासपोर्ट के अलावा आपका जो है वोटिंग आईडी कार्ड चल जाएगा। इनमें से कोई एक, सब नहीं उठा के लेके जाना, इनमें से कोई एक लेके जाओगे तो आपका काम हो जाएगा, ठीक है। इसके अलावा आपको जो है ये दो चीज़ें जो है आपकी सबसे इंपॉर्टेंट है, इनके अगर ये नहीं रहेंगी तो आप लोग जो है नहीं घुस सकते हो। एक सवाल था कि भैया वैक्सीन नहीं लगवाया है या वैक्सीन करवा लिया है उसका सर्टिफिकेट, तो ऐसा कहीं कुछ कहा नहीं गया है, बस वहाँ पे वैक्सीन जो है कोविड के नियमों का पालन करने को कहा गया है। तो हाँ, तो कोविड के नियमों का पालन का मतलब क्या है, सैनिटाइजर एंड मास्क, ठीक है। मास्क एटलीस्ट रखिएगा, सैनिटाइजर का उतना जो है वो नहीं है, बट हाँ मास्क जो है लगा लेकर जाइएगा।
और वैसे आजकल के समय में देख रहा हूँ ऐसा कुछ खास बहुत जगह पे हो नहीं रहा है, बट हाँ जब उसमें लिखा है कोविड के नियमों का पालन करना है तो मास्क जो है लेकर के जाइएगा, ठीक है। एक तो चीज़ ये हो गया। इसके अलावा और क्या लेके जाना है, और सबसे इंपॉर्टेंट भाई पेन, ठीक है, क्योंकि आपका ऑफलाइन पेपर होना भाई, सबके लिए मैं बता रहा हूँ ये हर के लिए काम आएगा भाई। पेन की बात करते हैं तो पेन जो है सबको लेकर जाना है, पेन नहीं लेकर जाओगे, हमने आपको बताया था ब्लैक पेन लेके जाना है, ठीक है, ब्लैक बाल पेन लेके जाना है और जेल पेन का यूज नहीं करना है, ब्लैक बाल पेन, ठीक है, बॉल पेन मतलब जो डॉट पेन होता है, जो जेल पेन नहीं होता है, डॉट पेन होता है, उसका जो है यूज करना है, ये चीज़ दिमाग में रखिएगा। और प्लीज़ रिक्वेस्ट है, पेन मत भूलिएगा, काफ़ी लोग जो है, और एक से दो पेन रखिएगा, ठीक है, कभी-कभी एक आध पेन जो है नहीं काम करे तो दूसरा पेन आपके पास होना चाहिए। और ओ एम आर सीट को जो है बहुत अच्छे से ध्यान से जो है भरिएगा, फिल करिएगा, उसके बारे में बाद में बात करेंगे। पहले क्या लेके जाना है ये आपका हो गया। एडमिट कार्ड दो लेके जाना है, एडमिट कार्ड एक खुद का, एक उसके साथ मार्कशीट ये लेके जाना है, ठीक है। इसके अलावा आपका फोटो आईडी आपका तो लेके जाना ही जाना है। ये तो चीज़ें आपकी हो गई भाई, admit card, ID proof and black ball pen. तो ये इतनी मस्त चीज़ें हैं जो आपको लेके जानी ही जानी है। और मोबाइल वोबाइल नहीं लेकर अंदर घुस पाओगे तो उसके लिए जो है आप लोग अपनी सुविधा जो है खुद देख लीजिएगा। बस इसके अलावा कुछ और ख़ास लेकर के आपको जो है एग्ज़ाम हॉल में घुसना नहीं है, बस इतनी ही चीज़ें आपकी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा कुछ नहीं लगने वाला है, ठीक है। फ़ोटो हो गया, एडमिट कार्ड हो गया, ये हो गया। अब देखो हॉल में घुसने के बाद तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ भाई, ये बहुत लोग गलती करते हैं, हॉल में घुसो तो सबसे पहले आप सभी को क्या मिलता है भाई, सबसे पहले आप सभी को जो ओ एम आर सीट मिल जाएगा, ठीक है। ओ एम आर सीट मिल जाएगा तो ओ एम आर सीट मिले तो उसमें जो चीज़ें लिखी हैं, जो भी निर्देश लिखे हैं, अच्छे से पढ़ो, ठीक है, उसका अच्छे से जो है पालन करो। उसमें जो चीज़ें लिखी हैं बिल्कुल वैसे ही सब चीज़ें करना है। गोला भर, जो जो गोला आपको मिलता है भरने के लिए, तो आपको गोला गोले के अंदर ही भरना है, इसको दिमाग में रखिएगा, ठीक है। और जब भी आप, आप लोग जो, जो है अपना क्या भरो, अपना जो रोल नंबर भरो, रजिस्ट्रेशन नंबर भरो, तो ध्यान से देख करके roll number, registration number, male है फीमेल है क्या है, ये सब चीज़ें जो है ध्यान से आप लोग जो है भरिएगा। तो सबसे पहला काम तो ओ एम आर को होता है। बहुत जल्दबाजी नहीं, पेपर मिलने के बाद आप सोचो भरो, नहीं, पेपर मिलने के पहले आपको टाइम देते हैं ये सब भरने के लिए, तो आराम से जो इसको भर लीजिएगा। एक बार भरने के बाद एक बार इसको रीचेक कर लीजिएगा, क्योंकि आप लोग कितना अच्छा क्वेश्चन करके आओ, सारे सारे सही करके आ जाओ, बट ओ एम आर में अगर आपने रजिस्ट्रेशन नंबर में, रोल नंबर में या इन सब में गलती की है तो फिर हो जाएगी गड़बड़, ठीक है। तो एक बार ओ एम आर सीट को अच्छे से भरना और कोई सफ़ेदा वफ़ेदा का यूज मत करना भाई, ठीक है। वाइटनर का, सफ़ेदा का यूज में नहीं होता, उसमें साफ साफ लिखा है। यूज करते हो ना तो ऑब्वियस सी बात है आपको लगता है आपने कर दिया ठीक है, बट वो उसका नंबर जो है नहीं जुड़ता है या उसका जो है कुछ भी मार्क जो है वो जो है डिस्क्वालीफाई हो जाता है जहाँ पे आपका वो होता है। तो वाइटनर का जो है यूज आप सभी को नहीं करना है, इसको याद रखिएगा। अगर आपको एम आर सीट में कुछ समझ में नहीं आता है तो आपके जो वहाँ पर टीचर्स होंगे उनसे एक बार रिक्वेस्ट कर लीजिएगा, सर बता दीजिए, वो आपको सब कुछ बताएंगे, एकदम जो है परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो ये तो भैया आपका जो हो गया ओ एम आर सीट का हो गया सब कुछ। अब देखो यहाँ पर ओ एम आर सीट भरने के बाद जब आप पेपर सॉल्व करने बैठो, चाहे किसी भी स्टेट वाले हो, देखो बिहार में तो नेगेटिव मार्किंग नहीं है, तो बिहार वाले चिल लो भैया, बिहार में बिल्कुल सारा का सारा अटैम्प्ट करके आना। बट यूपी की अगर हम बात करते हैं तो यूपी में भैया नेगेटिव मार्किंग है, सभी को पता है यूपी में नेगेटिव मार्किंग है। तो यूपी वाले जो है बेसिकली जब पेपर पाएंगे, जैसे फर्स्ट पेपर होगा, फर्स्ट पेपर सुबह के टाइम पे होता होगा, तो फर्स्ट पेपर जब होगा तो फर्स्ट पेपर में आपका हिंदी रहेगा, ठीक है, और आपका जो है जी के रहेगा। तो इस सिर्फ इन सौ क्वेश्चंस को करने के लिए आपको जो है मिलेगा भैया तीन आवर्स का टाइम है, तीन आवर्स का टाइम मिलेगा। तो I know कि आप लोग जो है सोचोगे जल्दी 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 कर दें, बट नहीं, एक बार कभी कभी क्वेश्चंस को एक बार कभी कभी क्या होता है ना कि कुछ क्वेश्चंस में लिखा कुछ और रहता है, आप लोग गलती से कुछ और पढ़ लेते हो, तो वो सब चीज़ें जो है नहीं दोहरानी है, इसको अच्छे से पढ़ना है, जवाब देना है और बिल्कुल डरना नहीं है, ठीक है, डरने वरने की बात नहीं है। और एकदम जो चीज़ें हैं अच्छे से करके आनी है, जो आपको आएगा वो करना, जो नहीं आएगा उसको छोड़ देना, क्योंकि मास मार्किंग तगड़ी वाली है। रीजनिंग में मैंने आपको बताया था जब आपका सेकंड पेपर होगा, अच्छा बीच में दो घंटा जो मिलता है आपका गैप, उसमें क्या मिलता है कि आपको जाने दिया जाता है बाहर। तो हाँ ऑब्वियस सी बात है भाई, जहाँ बाहर जाने दिया जाता है, ऑब्वियस सी बात है सबको भूख लगती है, तो आप बाहर जा सकते हैं, खाना पीना खा सकते हैं। और पेपर हॉल में एक गलती जो बिल्कुल नहीं करनी है, अपना पेपर खुद से करना है, अगल बगल वालों पर बिल्कुल फोकस नहीं करना है। आपको आपके बगल कोई ऐसा मिल ही जाएगा कि जो आपको कहेगा इसका ये सही होगा, ये लगा सकते हो, पूछेगा आप बताओ, आप उसके पूछ करके लगा भी लोगे, बट मत करना। ऐसा करने पर क्या होगा, कभी-कभी क्या होता है, सब नहीं होते बट कुछ लोग होते हैं, कंपटीशन भयंकर होती है उनके अंदर, वो सोचते हैं काश जो है इसके दो नंबर कमी हो जाए, तो आपको जानबूझ के जो है गलत करवा देगा। तो ये चीज़ मत करना, दूसरे चक्कर मत पड़ना, आपने जितना पढ़ा है अपने ऊपर भरोसा करके जाओ, ठीक है, और अपने ऊपर ही सब कुछ जो है रिलायबल रहो, परेशान मत हो और बिल्कुल टेंशन मत लो, बस यही कहना चाहूँगा। रीजनिंग में मैंने आपको बताया था क्या चीज़ें पहले कर लेनी है, अल्फ़ाबेट पहले लिख लेने हैं, और जो स्क्वायर हैं ये सब चीज़ें हैं इनको याद करके जाना है। चाहो तो आप उस एग्ज़ाम के पहले लिख सकते हो पूरा अच्छे से, ठीक है। और जो चीज़ें आनी है बस आपको वही करना है, जो नहीं आना है, जो आपको नहीं आ रहा है उसको स्किप कर देना, स्पेशली यूपी वाले, बिहार वाले तो सब मार के आएँगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। तो इतना तो आपको कर, करके आना है। और अभी जो है आप लोग जो है फालतू चीज़ को आप चक्करों मत पड़ो, ज़्यादा वीडियोज़ मत देखो, ज़्यादा जो है पढ़ाई मत करो, ठीक है। थोड़ा सा माइंड को फ्रेश कर लो। और हाँ, जब आप लोग एग्ज़ाम देने जाओ तो एग्ज़ाम देने से पहले प्लीज़ कुछ हैवी खा के मत जाना, ठीक है, प्लीज़ कुछ हैवी खा के मत जाना, कुछ नॉर्मल फ्रूट खा के जाना, ठीक है। नहीं तो फिर बाद में कभी-कभी क्या होता है ब्लोटिंग होती है, इस प्रॉब्लम भी बहुत आ सकती है, तो कुछ हैवी खा के मत जाना, नॉर्मल जो है आ, कह सकते हो आप कोई भी फ्रूट खा सकते हो, स्पेशली अगर आप केला खा के जाते हो तो सबसे बेस्ट रहता है, थोड़ा सा आपके अंदर एनर्जी रहेगा थोड़ा टाइम तक, तो दिमाग ज़्यादा अच्छे से काम करता है, ठीक है। तो दिमाग अच्छे से काम करना चाहिए, वो भी चीज़ ध्यान रखिएगा, हर चीज़ इंपॉर्टेंट होता है। तो बस ये चीज़ें आपको जो दिमाग में रखनी है और बस यही सब चीज़ें हैं। जाइए एग्ज़ाम दीजिए एंड सभी को बेस्ट ऑफ लक, सभी लोग अच्छे से एग्ज़ाम देना। और हाँ, एग्ज़ाम देने दे के आने के बाद <laughs> आप लोग एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है वो मैं आपको बता दूंगा, टेलीग्राम पे बता दूंगा, बट एक बार फिर से मैं आपको बता दे रहा हूँ कि जो हमारा ये नंबर है eight zero eight one one two three seven three nine, पहला जैसे शिफ्ट खत्म होगा, अगर आपके पास आपके हाथ में मोबाइल है तो प्लीज़ क्वेश्चन सेंड कर दीजिएगा, ठीक है। क्वेश्चन जो है मुझे सेंड कर दीजिएगा कि आपके क्या क्या क्वेश्चंस आए हैं, किस तरीके का आए हैं, जिससे मैं एक उसका आंसर की वाला वीडियो या जो वीडियोस हैं मैं आपको बना करके प्रोवाइड कर सकूं। तो इस नंबर पे सेंड ज़रूर कीजिएगा, पहले शिफ्ट के भी क्वेश्चंस, दूसरे शिफ्ट के भी क्वेश्चंस, ठीक। तो चलिए, तो आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपके कोई और डाउट बचते हैं, अब नहीं बचेगा, परेशान मत होइए, अब डाउट अपने दिमाग से निकाल दो और ठीक है, अब बस कल पेपर देने जाओ, अब फालतू का चीज़ें मत सोचो, डरो मत, ये सब चीज़ों के चक्कर मत पड़ो, ठीक। बस अभी के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत। एंड एक बार फिर से आप सभी को बेस्ट ऑफ लक, सब लोग अच्छा अच्छे करके आना, फतेह करके आना, ठीक।